Hello students, myself doctor Kapil Jain, एक chemophile. organicchemistry में जो डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप के नेमिंग हैं उनका एक Priority Order है जिसको हम फ्रीक्वेंटली organicchemistry में यूज करते हैं। naming of organic compounds मतलब nomenclature ऑफ organic compounds में, या फिर जो दूसरे organicchemistry के अंदर चैप्टर्स हैं, और जनरली स्टूडेंट्स को याद रखने में इनको बहुत डिफिकल्टी जाती है। तो आज मैं आपको यहां पर मेरे एक छोटे से लेक्चर में इन सभी Functional Groups को याद रखने का जो Priority Order है, जिस Priority Order में इनको याद रखा जाता है, वो मैं आपको यहां पर बताऊंगा। और मैं होप कर रहा हूं कि आपको आज के बाद इन सभी Functional Groups को अगर आप इस न्यूमोनिक को फॉलो करते हैं तो आपको याद रखने में बहुत मजा आएगा। ओके, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, फर्स्ट फंक्शनल ग्रुप जो है वो कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? Carboxylic acid. और कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे टॉप प्रायोरिटी के ऊपर है। इसका जो सफिक्स है वो क्या है? वो है सफिक्स मतलब iupac name, oic acid, alkanoic acid. और इसका जो प्रीफिक्स है वो क्या है? प्रीफिक्स है कार्बोक्सी। तो हम कार्बोक्सिलिक एसिड को आज के बाद याद रखेंगे कार। तो ये देखिए कार, कितनी बढ़िया कार आपके सामने यहां पर आ गई है, है ना। अब कार कौन सी है? तो ऑब्वियसली ये थोड़ी सी खटारा और पुराने टाइप की कार है। नेक्स्ट जो फंक्शनल ग्रुप है वो है सल्फोनिक एसिड। इसका suffix that is IUPAC name alkane sulphonic acid, sulphonic acid, okay. और its prefix is what? Sulpho. तो ये जो सल्फोनिक एसिड है हम इसको याद रखते हैं सुमो, कार सुमो है, ओके। तो ये कार का टाइप है, कार का ब्रांड है सुमो कार। अब इसके अंदर जो कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स हैं वो नेक्स्ट प्रायोरिटी पर आते हैं। जैसे फर्स्ट है एनहाइड्राइड। एनहाइड्राइड का जो सफिक्स है वो है ओइक एनहाइड्राइड, इसको हम iupac नेम भी बोलते हैं। तो एनहाइड्राइड को नाउ ऑनवर्ड्स हम याद रखेंगे Anna ji, with due respect Anna ji. तो देखिए अन्ना जी, अन्ना जी क्या कर रहे हैं ईस्टर ओकेजन पर। तो एनहाइड्राइड के बाद जो नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप है वो है ईस्टर, एस्टर, ओके। इसका जो सफिक्स है that is iupac वो ओएट है, और इसका जो प्रीफिक्स है वो क्या है? इधर कार्ब एल्कोक्सी और एल्कोक्सी कार्बोनिल। तो हम ester that is ester functional group हम इसको याद रखेंगे अन्ना जी ईस्टर ओकेजन पर, ओके।
क्या कर रहे हैं? एसी कार है ये। एसी का मतलब next function group acid chloride, और एसिड क्लोराइड इसका जो सफिक्स है वो क्या है? ऑयल क्लोराइड, एल्केनॉइल क्लोराइड या एल्केनॉइल हैलाइड। इसका जो प्रीफिक्स है वो क्या है? Chlorocarbonyl, chlorocarbonyl that is halocarbonyl. तो हम जो अन्ना जी है ईस्टर ओकेजन पर एसी कार में, एयर कंडीशनर कार में क्या कर रहे हैं? अम्मा जी को लेकर निकले, अम्मा जी को लेकर निकले। तो अम्मा जी मतलब amide, its suffix is what? Alkanamide, that is amide. और इसका प्रीफिक्स क्या है अमाइड का? अमीडो या कार्ब एमोइल। ओके, तो अब मैं वापस यहां पे समराइज कर देता हूं। कार सुमो में अन्ना जी ईस्टर ओकेजन पर, that is ester, AC car में अम्मा जी को लेकर निकले। ओके, इसके बाद जो नेक्स्ट फंक्शन ग्रुप है साइनाइड। साइनाइड इसका जो सफिक्स है वो क्या है? नाइट्राइल। इसका जो प्रीफिक्स है वो क्या है? साइनो। और साइनाइड के बाद नेक्स्ट फंक्शन ग्रुप क्या है? आइसोसाइनाइड। तो आइसोसाइनाइड का IUPAC name carbyl amino, its prefix is also carbyl amino, carbyl amino alkane. ये iupac नेम होता है आइसोसाइनाइड का। तो देखिए हम इसको यहां पे ऐसे याद रखेंगे, जो एसी कार है उसमें अम्मा जी को लेकर निकले, सायोनारा सायोनारा आइसोसायोनारा। आप सोच रहे होंगे कि सर सायोनारा वाला गाना तो सुना है, ये आइसोसायोनारा तो भाई याद रखना पड़ेगा ना। तो आइसोसायोनारा गाना गुनगुनाते हुए, ओके। इसके बाद जो नेक्स्ट फंक्शन ग्रुप है एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड CHO ग्रुप होता है, IUPAC name that is suffix क्या है? क्या है? अल, एल्केनल। प्रीफिक्स क्या है? या तो हम फॉर्माइल यूज करते हैं या ऑक्सो यूज करते हैं। कब कौन सा यूज करते हैं वो भी हमने डिस्कस किया है। और एल्डिहाइड के बाद नेक्स्ट प्रायोरिटी किसकी है? Ketone. IUPAC name one, that is suffix. और प्रीफिक्स क्या है कीटोन का? कीटो या ऑक्सो। कीटोन के लिए कोई भी प्रीफिक्स यूज कर सकते हैं। तो अब देखिए वापस हम यहां पर आ जाते हैं। एल्डिहाइड को हम याद रखेंगे Aladdin and Katrina Kaif, that is ketone, with due respect Katrina Kaif से मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने अल्कोहल का आनंद नहीं उठाया। अल्कोहल बहुत काम की चीज है, वाह। अल्कोहल नेक्स्ट फंक्शन ग्रुप है अल्कोहल। इसका जो iupac नेम है वो क्या है? ऑल सफिक्स, और इसका प्रीफिक्स क्या है? हाइड्रोक्सी। ओके, और इसके बाद क्योंकि उन्होंने वहां मरा हुआ कैप्टन पाया, मतलब next function group thiol. Thiol का iupac नेम थायोल ही होता है और प्रीफिक्स मरकैप्टो, इसलिए हमने यहां पे लिखा है मरावा कैप्टन पाया। ये देखिए मरावा कैप्टन, मरावा कैप्टन पाया। तो, तो सबने मिलकर बोला आमीन।
अमीन, मतलब फंक्शनल ग्रुप अमीन। इसका सफिक्स क्या है? अमीन ही है। और प्रीफिक्स क्या है? अमीनो है, अमीनो। ओके, इसके बाद हमारे पास दो प्राइमरी सफिक्स हैं students, alkene and alkyne. Alkene, its primary suffix is what? Ene. क्या इसका सेकेंडरी सफिक्स होता है? नो, एल्कीन का कोई सेकेंडरी सफिक्स नहीं है because it is not a functional group. तो हम एल्कीन को कैसे याद रखेंगे? जैसे अभी हमने जो अमीन फंक्शनल ग्रुप है उसके लिए याद रखा, सबने मिलकर बोला अमीन, तो जो एल्कीन है हम उसको याद रखेंगे। जैसे ही सबने मिलकर बोला अमीन, अली बाबा और उसके 40 चोर भड़क गए। ये देखिए अली बाबा जी कितने एंग्री यंग मैन की तरह आपको दिख रहे हैं, गुस्से में एकदम दिख रहे हैं, एकदम तड़कते भड़कते आपको दिख रहे हैं। अब जैसे ही अली बाबा और उसके 40 चोर भड़के तो फिर सबने इमीडिएटली बोला अलार्म बजाओ, हूटर बजाओ। अलार्म मतलब नेक्स्ट हमारा जो एल्कीन के बाद प्रायोरिटी ऑर्डर में ग्रुप है वो है एल्काइन। क्या इसका प्राइमरी सफिक्स है? हाँ, आइन, वाई एन ई। क्या इसका सेकेंडरी सफिक्स पॉसिबल है? नो, एल्काइन का भी कोई भी सेकेंडरी सफिक्स नहीं होता because it is not a functional group. Okay, तो जो एल्काइन है उसके बाद हमारे पास बॉटम में सारे हेलोजन्स that is substituents हैं, fluoro, chloro, bromo, iodo, nitro, phenyl, as well as जो ईथर फंक्शनल ग्रुप है वो भी इन्हीं सभी सब्स्टिट्यूएंट्स के साथ बेचारा सबसे बॉटम में प्रेजेंट है। ओके, तो मैं ये जो आपको मैंने पूरा न्यूमोनिक बताया है अब उसको समराइज करता हूं। कार सुमो में that is carboxylic acid and sulphonic acid, Anna ji that is anhydride, Easter occasion पर that is ester, AC car में दैट इज एसिड क्लोराइड, अम्मा जी को लेकर दैट इज अमाइड, सायोनारा आइसोसायोनारा गाना गुनगुनाते हुए that is cyanide and isocyanide. कहां गए? अलादीन एंड कैटरीना कैफ से मिलने पहुंचे। Aladdin it means aldehyde, Katrina it means ketone, जहां उन्होंने अल्कोहल का आनंद नहीं उठाया। अल्कोहल मतलब OH ग्रुप है ना, एल्केनॉल, क्योंकि उन्होंने मरावा कैप्टन पाया, mercapto that is SH thiol functional group. सबने मिलकर बोला आमीन that is NH2 amine functional group. ये सुनते ही जो अली बाबा और उसके 40 चोर हैं वो तुरंत भड़क गए, तो एल्कीन, और सबने इमीडिएटली मिलकर बोला हूटर that is alarm बजाओ, एल्काइन। तो मुझे लगता है आज के बाद ये जब भी आप प्रायोरिटी ऑर्डर जो Functional Groups का है उसको याद करने की सोचेंगे, उसको रिवाइज करने की सोचेंगे, मेरा ये जो न्यूमोनिक है आपकी बहुत हेल्प करने वाला है, आपको बहुत मजा आने वाला है स्टूडेंट्स। ओके, और आपको ये छोटा सा मेरा जो वीडियो है ये बहुत पसंद आया तो अपने लाइक्स वो मुझे जरूर दीजिए, अपने जो अच्छे अच्छे कमेंट्स हैं वो मुझे जरूर दीजिए, इससे मुझे बहुत एनर्जी मिलेगी। और आप अपने नाम के साथ chemophile भी जरूर लिखिए if you are chemistry lover. तो ऐसे ही कुछ अच्छे और वीडियोस के साथ, कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग न्यूमोनिक के साथ मैं फिर आपसे आगे मिलूंगा। तब तक के लिए thank you.